बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूअर्स, Group Theory के फर्स्ट लेक्चर में हम Definition of Group करेंगे, Abelian Group और Non Abelian Group discuss करेंगे और एक एग्जांपल देखेंगे एक ग्रुप किस तरह प्रूव किया जाता है। Basic Group Theory book to follow. Group, let G be a non empty set. एक नॉन एम्प्टी सेट जी लिया आपने। The order pair G asterisk is said to be a group if it satisfies the following axioms. अब एक इसके ऊपर ऑपरेशन करते हैं जिसको हम स्टेरिक कह रहे हैं, नॉन एम्प्टी सेट जी के ऊपर, जो कि ये कंडीशन सेटिस्फाई करता है। पहली कंडीशन जी वन ग्रुप की क्या है? A asterisk B belong to G for all A B belong to G. इसका मीनिंग समझने के लिए ये है कि अगर वो जब भी हम कोई भी दो एलिमेंट्स जी के लें, उनके दरमियान ये ऑपरेशन करें, तो जो नया एलिमेंट बने वो जी का एलिमेंट होना चाहिए। मैं फिर इसको रिपीट करता हूँ कि जब भी हम दो एलिमेंट्स लें जी के और उनके दरमियान ये ऑपरेशन करें तो जो नया एलिमेंट बने वो जी में होना चाहिए। अभी हम देखेंगे कि बाज़ आगे चल के एग्जांपल्स देखेंगे कि ये ज़रूरी नहीं होता कि हर ऑपरेशन के तहत अगर दो एलिमेंट्स के दरमियान ये ऑपरेशन किया जाए तो वो वो जो सेट है, जो जिस सेट के एलिमेंट्स दिए गए हैं उस सेट का ही एलिमेंट बने, लेकिन इस सूरत में होना चाहिए। Whenever we take any two elements of group, any two elements of G, then by when we operate uh, operation between these two elements, then the new element should be element of G. यानी दो नया एलिमेंट बने वो भी लाजमी तौर पे जी का एलिमेंट ही होना चाहिए। इसको हम क्लोजर प्रॉपर्टी या क्लोजर लॉ भी कहते हैं। और सेट को कहेंगे, जी को कहेंगे क्लोज्ड अंडर स्टेरिक, यानी अगर जी के कोई भी दो एलिमेंट्स लिए जाएं, उनके दरमियान ऑपरेशन लगाया जाए और जो नया एलिमेंट बने वो भी जी का एलिमेंट ही हो, तो फिर इस प्रॉपर्टी का नाम है क्लोजर प्रॉपर्टी और इसको कहते हैं G is closed under asterisk. G two क्या है? अब हम तीन एलिमेंट्स ले रहे हैं जी के, A B C belong to G, और हमने पहले ये किया है कि बी और सी के दरमियान वो ऑपरेशन लगाया है, वो जो नया एलिमेंट बना है उसके और फिर ए के दरमियान ऑपरेशन लगाया है। यानी पहले आपने जो टर्न की है, पहले बी और सी पे ऑपरेशन लगाया है, फिर जब रिजल्ट आ गया है तो फिर आपने इनके दरमियान लगाया है। इधर आपने क्या किया है, उसका थोड़ा सा रिवर्स कर दिया, चेंज कर दिया उसको। पहले आपने ए और बी पे ऑपरेशन लगाया है और जो नया एलिमेंट ए स्टेरिक बी बना है उसके बाद आपने सी के ऊपर लगाया है।
तो कहता है आंसर सेम रहना चाहिए। इस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं एसोसिएटिव लॉ। इस प्रॉपर्टी को हम एसोसिएटिव लॉ कहते हैं। G3 for each A belong to G, there exists an element E belong to G known as the identity element such that A asterisk E is equal to E asterisk A is equal to A. अब इसका मीनिंग ये है कि G का कोई भी एलिमेंट लिया जाए तो एक एलिमेंट जो है वो यूनिक एलिमेंट G का एग्जिस्ट करना चाहिए, जिसको G के किसी भी एलिमेंट के साथ ऑपरेट कराया जाए, चाहे राइट साइड से कराया जाए चाहे लेफ्ट साइड से कराया जाए, तो वो उस एलिमेंट को चेंज ना कर सके। यानी ऐसा एलिमेंट हमें G का मिलना चाहिए E, जो G के किसी भी एलिमेंट A को राइट साइड से ऑपरेट कराए चाहे लेफ्ट साइड से ऑपरेट कराए तो एलिमेंट A को चेंज ना कर सके। तो इस एलिमेंट को जो दूसरे ऑपरेशन के बाद ओरिजिनल एलिमेंट A को चेंज नहीं कर पाता, उसको आइडेंटिटी एलिमेंट कहते हैं। और आइडेंटिटी एलिमेंट डिपेंड कर रहा होता है इस ऑपरेशन के ऊपर। ये जो बाइनरी ऑपरेशन स्टेरिक है, अगर ये ऑपरेशन चेंज होगा तो आइडेंटिटी एलिमेंट भी चेंज हो जाएगा। This is called the identity law. G four क्या है? For each A belong to G, there exists an element A dash belong to G, inverse of A, इस A dash को हम कहते हैं inverse of A, such that A asterisk A dash is equal to A dash asterisk A is equal to A. वो ये कह रहा है कि G का कोई भी एलिमेंट लें तो कोई एक और एलिमेंट एग्जिस्ट करना चाहिए जिसको उसके साथ ऑपरेट कराया जाए, चाहे लेफ्ट से चाहे राइट से, तो आइडेंटिटी एलिमेंट आ जाए। इस एलिमेंट ए डैश को हम क्या कहेंगे? Inverse element of A. ये चार एक्सियम्स हैं। कौन कौन से हैं चार एक्सियम्स? कि जी के कोई भी दो एलिमेंट्स लिए जाएं, उनके दरमियान स्टेरिक ऑपरेशन कराया जाए तो नया एलिमेंट बने तो जी का होना चाहिए, एसोसिएटिव लॉ होल्ड करना चाहिए, आइडेंटिटी एलिमेंट एग्जिस्ट करना चाहिए। आइडेंटिटी एलिमेंट का मतलब ये है कि उसको ए के साथ जी के किसी भी एलिमेंट के साथ ऑपरेट कराया जाए तो वो उसको चेंज ना कर सके। फिर हर एलिमेंट का, जी के हर एलिमेंट की इनवर्स एग्जिस्ट करनी चाहिए, यानी उसको उस एलिमेंट के साथ ऑपरेट कराया जाए तो आइडेंटिटी एलिमेंट आ जाए। ये सारे के सारे चार एक्सियम्स प्रूव हो जाएं तो फिर जी जो है वो ग्रुप कहलाता है under that binary operation asterisk. This law is called the inverse law, final law जो है। Abelian Group, ये एडिशनल एक इसमें एक्सियम आ जाता है। If the commutative law holds in a group, यानी ग्रुप वो पहले ही है, और उसके ऊपर एक और एडिशनल लॉ होल्ड कर रहा है commutative law, then such a group is called an abelian group और कम्यूटेटिव ग्रुप। ग्रुप वो पहले ही है और एक और कम्यूटेटिव लॉ होल्ड कर रहा है तो उसको फिर Abelian Group या फिर कम्यूटेटिव ग्रुप कहते हैं। Thus the group G asterisk is said to be an abelian group or commutative group if A asterisk B is equal to B asterisk A for all A B belong to G. बात फॉलो की है। ग्रुप वो पहले ही था, चार ग्रुप होने का मतलब ये है, ये आपके जहन में आ जाना चाहिए। ग्रुप होने का मतलब ये है कि उसके ऊपर वो पीछे चार axiom G one, G two, G three, G four hold satisfy हो रहे हैं। और पांचवी कंडीशन ये होगी A asterisk B is equal to B asterisk A, ये कम्यूटेटिव लॉ इसको कहते हैं। ये होल्ड करे तो इस ग्रुप को हम कहते हैं Abelian Group. और अगर किसी ग्रुप के ऊपर ये लॉ होल्ड ना करे उसको फिर हम Non Abelian Group कहते हैं। द ग्रुप जी प्लस, अगर बाइनरी ऑपरेशन हम एडिशन लें तो ये ग्रुप अंडर मल्टीप्लिकेशन, ये ग्रुप अंडर एडिशन जो है ये Abelian Group है। The group G plus is called the group under addition while the group G dot is known as the group under multiplication. और अगर किसी ऐसे सेट के ऊपर ये ग्रुप हो जिसमें commutative law under addition hold कर रहा हो तो वो फिर group under addition group abelian group कहलाएगा और ये जो है Abelian Group अंडर मल्टीप्लिकेशन कहलाएगा। ये सिर्फ यहाँ सिर्फ इतना ही है कि जी प्लस लिखा हो तो ग्रुप अंडर एडिशन है और जी डॉट लिखा हो तो ग्रुप अंडर मल्टीप्लिकेशन है। Show that the set of integers is an abelian group under addition. Set of integers को हमने Abelian Group साबित करना है, तो पहले तो उसे ग्रुप साबित करेंगे। ग्रुप साबित करने के लिए हमें चार axiom G one, G two, G three साबित करने हैं और फिर पांचवा एक्सियम भी साबित करना है Abelian Group के लिए। अब पहला ये सारा आर्गुमेंट्स की बेस पे चलेगा। आपको ये पता है कि दो इंटीजर का सम हमेशा इंटीजर ही होता है, तो इसका मतलब है कि हम कोई भी दो एम एन जेड के एलिमेंट्स लें, जेड सेट ऑफ इंटीजर्स को डिनोट करता है, जेड के कोई भी दो एलिमेंट्स ले लें इंटीजर्स, उनका सम करें तो वो चूँकि इंटीजर ही होगा इसलिए एम प्लस एन जो है जेड को बिलोंग करेगा, तो जी वन एक्सियम सेटिस्फाई हो गया। Associative law under addition holds integers, ये बात आपको पता है कि चाहे आप पहले एम और एन ऐड कर दें बाद में एल ऐड करें, या एल और एम पहले ऐड करके फिर एन ऐड करें, तो दोनों सूरतों में आंसर सेम रहना है एडिशन में। एडिशन वैसे ही एसोसिएटिव लॉ होल्ड कराती है, तो एसोसिएटिव होती है अंडर एडिशन, एडिशन जो है वो एसोसिएटिव ऑपरेशन है, तो इसलिए जी टू भी सेटिस्फाई हो गया। अब आप सबको पता है कि एक ज़ीरो ऐसा एलिमेंट है जिसको किसी भी एलिमेंट में ऐड करें, चाहे लेफ्ट से करें चाहे राइट से करें, तो वो उस एलिमेंट को चेंज नहीं करता। मसलन थ्री प्लस ज़ीरो करूँ या ज़ीरो प्लस थ्री करूँ तो आंसर तो थ्री ही रहेगा, तो ज़ीरो उसको चेंज नहीं करता। इसे हम कहते हैं एडिटिव आइडेंटिटी। और ये एलिमेंट ज़ीरो जो है ये बजात ये बजाते खुद इंटीजर है, तो फिर इसका मतलब हो गया कि zero belongs to Z such that n plus zero is equal to zero plus n is equal to n for all n belong to Z। तो ये आइडेंटिटी एलिमेंट ई भी इसी में Z में मौजूद है अंडर एडिशन।
जी फोर फाइनल ग्रुप का एक्सियम जो है वो क्या है? The additive inverse of each integer is also integer. भाई टू का एडिटिव इनवर्स क्या होगा? माइनस टू। चूँकि टू में माइनस टू ऐड करें तो एडिटिव आइडेंटिटी एलिमेंट आता है जो कि ज़ीरो है। इसी तरह माइनस थ्री का एडिटिव इनवर्स क्या है? थ्री, क्योंकि माइनस थ्री में थ्री ऐड करें तो ज़ीरो आता है। तो वो यही कह रहा है कि the additive inverse of each integer is also an integer. तो अब कोई भी z का एलिमेंट लें n, तो उसका एडिटिव इनवर्स होगा माइनस एन, वो भी z को बिलोंग करेगा और वो डेफिनेटली ये कंडीशन भी सेटिस्फाई कराएगा, n plus minus n is equal to zero, minus n plus n is equal to zero. तो चौथा एक्सियम भी ग्रुप का प्रूव हो गया। यानी पहला एक्सियम क्या हुआ कि दो इंटीजर का सम भी इंटीजर है, एसोसिएटिव लॉ इंटीजर्स पे होल्ड कर रहा है, जीरो एग्जिस्ट करता है सेट ऑफ इंटीजर्स के ऊपर जो कि आइडेंटिटी एलिमेंट है, और हर इंटीजर की इनवर्स भी इंटीजर ही है। और फाइनली कम्यूटेटिव लॉ हमें ये पता है कि हम m प्लस एन करें चाहे n प्लस एम करें तो वो दोनों सूरतों में आंसर सेम आता है, तो कम्यूटेटिव लॉ भी होल्ड करता है। तो पांचवी कंडीशन भी सेटिस्फाई हो गई है। तो ये फिर ग्रुप, ये जो सेट ऑफ इंटीजर्स है इसको हमने साबित कर दिया है आर्गूमेंट्स लेके जो चार पांच कंडीशन सेटिस्फाई करने से कि ये Abelian Group है। Set of integers is a Abelian group under addition, hence Z plus is an abelian group.